इस वीडियो मैंने केमिस्ट्री से कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को शामिल किया, जिसमें कि ज़्यादातर रासायनिक सूत्र से संबंधित क्वेश्चन है, क्योंकि रासायनिक सूत्र से संबंधित क्वेश्चन दो चार क्वेश्चन अवश्य पूछे जाते हैं और इसमें ज़्यादातर विद्यार्थी कैंडिडेट जो है वह कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि ये याद कर पाना सभी के लिए संभव नहीं है। बहुत ही कठिन प्रश्न इससे संबंधित आते हैं। तो इस वजह से मैंने आज के इस वीडियो में 50 इसी टाइप के क्वेश्चंस को शामिल किया है और इस वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगे हैं, क्वेश्चन टाइप करने में बहुत समय लगे हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अधिक से अधिक लाइक जरूर करें। इस वीडियो पे मैं 500 से ज़्यादा लाइक का एम कर देखते हैं कि 500 प्लस लाइक आप लोग कितने जल्दी पूरे कर देते हैं। बस आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप पहली बार इस चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि नए वीडियो की सूचना आपको मिलते रहे। तो चलिए करते हैं अब आज के इस वीडियो को स्टार्ट। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर बहुत ही सिंपल सा कि चाकू से काटी जा सकने वाली धातु है। तो चाकू से काटे जा सकने वाली धातु इनमें क्या है? सोडियम। सोडियम और पोटेशियम दो ऐसी धातु है जो कि चाकू के द्वारा काटी जा सकती है, ठीक है। और आप लोग भी साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में आंसर करते रहें सभी लोग। सोडियम धातु को रखा जाता है, तो सोडियम धातु को रखा जाता है मिट्टी के तेल में, मिट्टी के तेल में इसे रखा जाता है। अब आपके माइंड में आंसर क्वेश्चन आ रहे होंगे ये कि सोडियम, सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है, जल में क्यों नहीं रखा जाता? तो आपके इस जो सवाल का जवाब मिलेगा अगले क्वेश्चन में, और वो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह, तो वह क्या होगा? वह तैरता हुआ जलने लगेगा, ठीक है। पानी में भी जलने लगेगा सोडियम, ठीक है। ऑप्शन सी, तैरता हुआ जलने लगेगा। बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र क्या है? रासायनिक सूत्र से संबंधित बहुत ही क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो में शामिल किया है, तो सभी लोग आंसर करके बताएं कि बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र होता है क्या? N A two B four O seven into ten H two O, ठीक है, ऑप्शन ए। ये सब आप लोग ध्यान से याद जरूर रखते चले और पीडीएफ फाइल भी आज आप लोग जरूर से जरूर डाउनलोड करें, ठीक है। फिर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि गॉबलर सॉल्ट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो गॉबलर सॉल्ट का रासायनिक सूत्र क्या है? N A two S O four into ten H two O, option B N A two S O four into ten H two O. देख सकते हैं पढ़ने में कंफ्यूजन हो रहा है तो आप लोग याद करने में कितने कंफ्यूजन होंगे, क्योंकि एक एक बीस में यदि कुछ छूट जाए तो आंसर जो है गलत हो जाएंगे। इस वजह से आज की इस वीडियो को बनाने में बहुत ही मेहनत लगा है और क्वेश्चन टाइप करने में भी बहुत मेहनत लगा ताकि कहीं पे भी कोई त्रुटि ना हो जिससे आप लोगों को कोई परेशानी हो। सोडियम सॉरी क्वेश्चन है कि सोडा लाइम किसका मिश्रण है? तो सोडा लाइम मिश्रण है किसका? N A O H plus C A O का, N A O H plus C A O का यह मिश्रण है, ऑप्शन बी।
धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है Na2CO3 into ten H two O, option B, ठीक है, ऑप्शन बी इसमें बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न फिर आपके स्क्रीन पे है कि कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी कि NaOH, option A NaOH। Baking soda का रासायनिक सूत्र है। तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? NaHCO3, NaHCO3, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। अगला प्रश्न फिर है कि हाइपो का रासायनिक सूत्र क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सब क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, फिर चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, रासायनिक सूत्र से संबंधित क्वेश्चन अवश्य होते हैं परीक्षा में, ठीक है। तो हाइपो का रासायनिक सूत्र क्या है? Na2S2O3 into five H two O, यानी कि ऑप्शन ए, ऑप्शन ए जरूर आप लोग अच्छे से पढ़ें, ठीक है, ऑप्शन को आप लोग ध्यान से पढ़ें। साधारण नमक का अनुसूत्र है, तो साधारण नमक का अनुसूत्र क्या है? NaCl, NaCl जिसे किस नाम से जानते हैं? सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, साधारण नमक है, तो साधारण नमक क्या है? साधारण नमक क्या है इसके बारे में जस्ट मैंने बताया ऊपर, तो इसका क्या है? सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, और इसका सूत्र क्या है? अनुसूत्र NaCl, NaCl, देख रहे हैं ऊपर क्वेश्चन, ठीक है। फोटोग्राफी में प्रयोग किए जाने वाले हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम क्या है? तो फोटोग्राफी में प्रयोग किए जाने वाले हाइपोबिलियन का नाम क्या है? Sodium thiosulphate, sodium thiosulphate, option C. Baking soda का रासायनिक नाम है, तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, option B. धोवन सोडा का रासायनिक नाम है, तो धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? ये दोनों क्वेश्चन जो है बहुत ही बार एग्जाम में पूछे गए, बेकिंग सोडा, धोवन सोडा, और भी कुछ है जो कि आगे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ऊपर बेकिंग सोडा का आंसर क्या था? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, और धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम कार्बोनेट। इसमें क्या है? सोडियम कार्बोनेट, ऑप्शन ए। धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम कार्बोनेट। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट। बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट दोनों अलग अलग है, ठीक है, कंफ्यूज आपको नहीं होना है।
समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण है। तो समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला लवण क्या है? वह लवण है सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड कौन सा आंसर है? Option A, option A sodium chloride. NaOH सूत्र वाले रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? बहुत ही कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन आप लोग देख रहे होंगे कि जितने भी क्वेश्चन है वो सिर्फ बहुत ही कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, कोई भी कंफ्यूज हो सकते हैं। ऑप्शन यदि इधर उधर हो जाए एक दो भी तो बहुत परेशानी हो जाएंगे जो अच्छे से नहीं पढ़ेंगे। तो ये सब सूत्र वाला क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़े, बार बार रिक्वेस्ट आप लोगों से कि ये जितने भी फॉर्मूला वाले क्वेश्चन है इसे आप लोग ध्यान से पढ़े और इससे क्वेश्चन सौ परसेंट एक ना दो होंगे, ठीक है। तो NaOH सूत्र वाले रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? इसका नाम है caustic soda, caustic soda option है। NaOH यानी कि sodium hypochloride, sodium hydroxide, sodium hydro sorry chloride नहीं, इसका NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि कास्टिक सोडा, ठीक है। अगला प्रश्न फिर है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु नाइट्रोजन में जलती है? तो नाइट्रोजन में इन ऑप्शन में से कौन सी धातु जलती है? तो जलती है क्या? Magnesium, magnesium option C. Epsom salt का रासायनिक सूत्र क्या है? इप्सम सॉल्ट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका सूत्र है M G S O four into seven H two O, option D, option D, ठीक है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए, आप लोग जानते होंगे यदि पहले आपने एग्जाम दिया हो कभी तो, और जब पहली बार दे रहे होंगे एग्जाम उन्हें शायद नहीं मालूम है, पर वो प्रैक्टिस सेट यदि देखते होंगे पढ़ते होंगे तो ये क्वेश्चन आप बहुत बार देखे होंगे, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? यह होता है magnesium hydroxide, magnesium hydroxide, option D. Plaster of Paris का रासायनिक सूत्र क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस आप लोग जानते हैं, इससे हाथ पैर यदि टूट जाते हैं हड्डी तो प्लास्टर किए जाते हैं। दीवार को चिकना करने के लिए पीओपी, पीओपी यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र है two C S O four into H two O, option B, option B, ठीक है। अगला प्रश्न फिर आपके स्क्रीन पे है कि क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र है। तो क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है C A O, C A O, calcium oxide, calcium oxide.
संगमरमर का रासायनिक सूत्र है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है C A C O three, C A C O three, बहुत ही सिंपल है, C A C O three, calcium carbonate, calcium carbonate, ठीक है। अगले प्रश्न को देखते हैं फिर। अगला प्रश्न है कि विरंजक चूर्ण है, तो विरंजक चूर्ण इनमें से क्या है? विरंजक चूर्ण इनमें क्या है? C A O C L two, C A O C L two, यानी कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। अगले प्रश्न को देखते हैं। डोलोमाइट का रासायनिक सूत्र है, तो डोलोमाइट का रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है C A C O three into M G C O three, option D, option D, ठीक है। अगला प्रश्न फिर है, हाइड्रोलिथ का अणुसूत्र होता है, तो हाइड्रोलिथ का अणुसूत्र होता है क्या? C A H two, C A H two, जिसे किस नाम से जानते हैं? कैल्शियम हाइड्राइड, ठीक है, कैल्शियम हाइड्राइड, ठीक, याद आप लोग जरूर रखें। क्लोरीन बुझे चूने के साथ प्रतिक्रिया करके बनाती है, तो क्लोरीन बुझे हुए चूने के साथ प्रक्रिया करके क्या बनाती है? ये बनाती है ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। लोहे में जंग लगने की क्रिया किसकी सहायता से होती है? लोहे में जंग लगने की क्रिया किसकी सहायता से होती है? तो ये किसकी सहायता से होती है? जल एवं ऑक्सीजन। जल एवं ऑक्सीजन जब तक नहीं मिलेंगे तब तक लोहे में जंग नहीं लग सकते हैं, और ये दोनों की वजह से ही लोहे में जंग लगते हैं। यदि लोहे का कोई सामान है उसे आप लोग करते हैं बाहर, तो देखते हैं पानी जब उस पर पड़ने के बाद जंग लग जाते हैं। और एक क्वेश्चन इनसे ये भी बन सकता है कि जंग लगने के बाद लोहे का वजन बढ़ता है या फिर घटता है। तो लोहे का वजन जो है वह क्या होता है? वह बढ़ जाता है। जब आप कबाड़ी वाले जो आते हैं उन्हें कुछ ही बेचते हैं लोहे का सामान, यदि उसमें जंग लगा हो तो आपने सुना होगा वो कहते हैं कि इसमें जंग लगा हुआ है, इसलिए इसका जो रेट है वो आपको कम मिलेगा क्योंकि वजन इसका बढ़ गया है। तो इससे भी समझ सकते हैं कि क्वेश्चन का आंसर क्या है कि लोहे में जंग लगने के बाद लोहे का वजन जो है वह बढ़ जाता है। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए मिलाया जाता है, तो स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें ऐसा क्या मिलाया जाता है जिससे कि स्टील कठोर हो जाते हैं? तो उसमें मिलाया जाता है क्या? क्रोमियम की मात्रा। क्रोमियम की मात्रा उसमें बढ़ाने से स्टील जो है वह कठोर हो जाता है। गैल्वनीकृत लोहे पर किसका लेप रहता है? गैल्वनीकृत लोहे पर लेप रहता है किसका? इस पे लेप रहता है जस्ता का, जस्ता, ऑप्शन बी। हरा कशिश का रासायनिक सूत्र क्या है? हरा कशिश, हरा कशिश का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है F E S O four into seven H two O, option C, F E S O four into seven H two O.
झूठा सोना का नाम से किसे जाना जाता है? झूठा सोना के नाम से जाना जाता है। तो ये जाना जाता है किसे? जाना जाता है एफ ई एस टू को, F E S two, F E S two option B, iron sulphide इसे कहते हैं, या फिर हाइड्रोफायराइट के नाम से भी इसे जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न फिर आपके स्क्रीन पे है कि रक्त तप्त लौह पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है। तो इससे क्या प्राप्त होता है? इससे प्राप्त होता है क्या? इससे प्राप्त होता है एच टू, एच टू यानी कि हाइड्रोजन। ठीक है, ऑप्शन सी। वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करें, अभी तक बहुत कम लाइक किया है आप लोगों ने। नीला थोथा का रासायनिक सूत्र है, तो नीला थोथा का रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है C U S O four into five H two O, C U S O four into five H two O यानी कि कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है कि सफेद कशिश है, तो सफेद कशिश इनमें से क्या है? सफेद कशिश इनमें से क्या है? जिंक सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट। ठीक है, इसमें वह आखिर है कौन? इसमें है Z N S O four into seven H two O, Z N S O four into seven H two O. ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कि लूनर कास्टिक का रासायनिक सूत्र है, लूनर कास्टिक का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र क्या है? इसका रासायनिक सूत्र है A G N O three, A G N O three, option B यानी कि silver nitrate, silver nitrate. Horn silver है, तो हॉर्न सिल्वर क्या है इनमें? हॉर्न सिल्वर इनमें है A G C L, A G C L यानी कि सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड। ये सब भी याद जरूर रखें। निम्नलिखित में से कौन सी धातु सदैव मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो मुक्त अवस्था में सदैव पाई जाती है क्या? मुक्त अवस्था में सदैव पाई जाती है सोना। बाकी ये सभी जो देख रहे हैं ये सभी मुक्त अवस्था में नहीं पाई जा सकती है, सोना मुक्त अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है, तो क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है किसे? क्विक सिल्वर के नाम से जाना जाता है मरकरी को, मरकरी ऑप्शन बी। सिंदूर का रासायनिक सूत्र है, तो सिंदूर का रासायनिक सूत्र क्या है? सिंदूर का रासायनिक सूत्र है H G S, H G S और P V three O four के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसे इसके नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो ये दोनों आप लोग याद जरूर रखें। इसका मतलब क्या होता है? Mercuric sulphide, mercuric sulphide, H G S यानी कि मर्क्यूरिक सल्फाइड। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं।
संचायक बैटरियों में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो संचायक बैटरियों में कौन सी धातु का प्रयोग होता है? इसमें प्रयोग होता है सीसा का, सीसा पीबी। बैटरी में आपने देखा होगा लिखा हुआ पीबी लिखा हुआ रहता है, पी और बी, तो ये क्या हुआ? यही है पीबी यानी कि सीसा। रेड लेड, वही आपको जो मैंने ऊपर बताया था लाल सिंदूर, तो रेड लेड के नाम से जानते हो उसे। इसका नाम मैंने आपको बताया था PB three O four, PB three O four कहाँ पे? PB three O four option C, PB three O four option C. ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं क्या है अगला प्रश्न। फिर निम्नलिखित में से किसे भविष्य का धातु कहते हैं? तो भविष्य का धातु कहते हैं किसे? भविष्य का धातु कहते हैं टाइटेनियम को, Titanium option D, option D titanium. नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए अनिवार्य तत्व है। तो नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए अनिवार्य तत्व क्या है? अनिवार्य तत्व है जिरकोनियम, जिरकोनियम ऑप्शन सी। निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? बहुत बड़े क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसके आंसर आप सभी को मालूम है, सभी लोग आंसर जरूर करें। इसमें सही आंसर क्या है? पारा, एच जी पारा। ठीक है, ऑप्शन सी पारा। विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो विद्युत बल्ब का तंतु होता है किसका? सबसे अलग ऑप्शन है टंगस्टन। और हीटर के तार के बारे में पूछे जाते हैं वो किसके होते हैं? नाइक्रोम। ये दो क्वेश्चन अधिक पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से किस रेडियोधर्मी तत्व की किरणों का कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है? तो किसका इस्तेमाल होता है इनमें? जल्दी से आपको आंसर करके बताना है। इसमें सही आंसर क्या है? इसमें सही आंसर है कोबाल्ट, कोबाल्ट ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन डी। आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो आतिशबाजी में हरा रंग जो दिखता है वह किसके कारण होता है? बेरियम के कारण, बेरियम ऑप्शन सी। आपके मन में आ रहे होंगे कि हरा तो इसके कारण है, तो लाल किसके कारण होता है? तो इसके जवाब आपको अगले क्वेश्चन मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि आतिशबाजी में चटक लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो लाल रंग होता है स्ट्रांसियम के कारण, स्ट्रांसियम ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक यशद पुष्प कहलाता है? तो यशद पुष्प इसमें क्या कहलाता है? यशद पुष्प कहलाता है zinc oxide, zinc oxide option C. तो 50 क्वेश्चन शामिल किए गए थे। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। जितने अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं पढ़ के बहुत मजा आता है सच में। आप लोग कमेंट जरूर किया करें। और यदि आप पहली बार इस चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लें, क्योंकि जब तक आप घंटी को नहीं बजाएंगे तब तक आपके फ़ोन की घंटी नहीं बजेगी नए वीडियो आने पे, इसलिए आप लोग घंटी को जरूर बजा दें।